हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं। 25 अगस्त 2023 को हम 2nd shift का एनालिसिस कवर करने वाले हैं। साढ़े बारह से ढाई वाला जो पेपर हुआ है इसका एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं। गाइज इन वीडियोस को आ, जो वीडियोस है इनके पीडीएफ के लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, टेलीग्राम पर हमने सारी पीडीएफ डाल दी है। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए नेशनल का करंट अफेयर हम एग्जाम टाउन चैनल पर कवर करवा रहे हैं आपको। और गाइज मैं आपको बता दूं, सुबह भी काफी ज्यादा क्वेश्चंस बने थे एग्जाम टाउन चैनल से, जो वीडियोस है वहां से, और अब भी 2022-23 के करंट अफेयर से काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ तक कि 4 से 5 तक क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो एग्जाम टाउन पर विजिट करिएगा, सीधे सीधे क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। हम पूरा जो जो टॉपिक आपके एग्जाम में आ रहा है सभी को कवर करवा चुके हैं। क्लियर है गाइज? और आज हमें जो क्वेश्चंस भेजे हैं, देखिए हमें जो आज क्वेश्चंस भेजे हैं ये इन्होंने नाम एक्चुअली नहीं बताया है, हरदा से ये हैं और इन्होंने 84 स्कोर किया है। गाइज इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस हमें बताए, यहाँ तक कि एक एक क्वेश्चन हमें इन्होंने बता दिया है, यानी कि जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं उनमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इन्होंने ही बताए हैं। बाकी कपिल ठाकुर जी ने भी अच्छे खासे क्वेश्चंस बताए हैं, भोपाल से ये हैं, इन्होंने 78 स्कोर किया है। तो इन दोनों ने काफ़ी अच्छे तरीके से हमें क्वेश्चंस बताए, इन्हें बहुत बहुत धन्यवाद हम देना चाहेंगे। क्लियर है? और गाइज आपका भी आगे आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप भी हमें इसी तरह से क्वेश्चंस बताएं ताकि हम आपको सटीक एनालिसिस दे पाएं। और सबसे अच्छी बात यह रहेगी गाइज कि जैसे ही ये एग्जाम सेंटर से बाहर निकले तुरंत से हमें इन्होंने क्वेश्चंस बता दिए, भेज दिए हैं, सारे क्वेश्चंस लिखकर भेज दिए। यहाँ तक कि इन्होंने पूरी हमें हेल्प भी की है क्वेश्चंस को बताने में। क्लियर है कि किस तरीके से क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, ऑप्शंस भी बताए। तो आप भी इस तरह से हमें एक एक चीज़ें बताएं जब भी आपका एग्जाम हो, ताकि हम आपको सटीक एनालिसिस दे पाएँ। गाइज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपन। इस वीडियो को लाइक और शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का ये है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? सही जवाब रहेगा 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। और डिटेल कवर करें तो देखिए भारतीय दूरसंचार नियामक जो प्राधिकरण है इसका ट्राई बोलते हैं, telecom regulatory authority of India इसको बोला जाता है इंग्लिश में। इसकी स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को संसद के एक अधिनियम के द्वारा की गई थी, जिसे भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तानवे कहा जाता है। और यहाँ दूरसंचार सेवाओं के लिए टैरिफ के निर्धारण, संशोधन सहित दूरसंचार सेवाओं को विनियमित करने के लिए स्थापित किया गया था। ट्राई का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो एक निष्पक्ष और पारदर्शी नीति का वातावरण प्रदान करना, जो क्षेत्र की भूमिका स्तर को बढ़ावा देता है और निष्पक्ष प्रतिस्पर्धा को सुविधाजनक बनाता है। अगला क्वेश्चन है, भोपाल में जो कमलापति महल है ये कब बनवाया गया था? ये क्वेश्चन पूछा गया है कि भोपाल का कमलापति महल कब बनवाया बनाया था? तो 1722 में, याद रखिएगा, भोपाल स्थित रानी कमलापति का जो महल है इसकी दीवारा दीवारें जीर्ण शीर्ण आजकल हो गई हैं। छोटी झील के ऊपर बना यह महल भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अधीन है।
क्लियर है? इसके अलावा इस महल के बारे में बताया जाता है कि यह महल 1722 में रानी कमलापति द्वारा बनाया या बनवाया गया था। रानी कमलापति की बात करें तो रेलवे स्टेशन भी है यहाँ पर, जिसका पहले हबीबगंज नाम था। भारतीय रेलवे का या रेल का एक रेलवे स्टेशन है, भोपाल शहर में स्थित है और भोपाल का दूसरा रेलवे स्टेशन ये है हबीबगंज रेलवे स्टेशन, जिसका नाम रानी कमलापति के नाम पर कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो याद रखिएगा। देखिए गाइस, मध्य प्रदेश जीके से और नेशनल जीके के तौर पर हमने पहले ही आपको बता दी थी। बाकी मध्य प्रदेश के जो जीके आ रहा है ये कोई नया नहीं आ रहा है, क्वेश्चंस वही रिपीटेड ही आ रहे हैं। हमने आपको काफ़ी बार बोला था कि आप क्वेश्चंस पढ़ लो, जो क्वेश्चंस हमने आपको सोल्व करवाए थे एमपी पटवारी वाले, एमपी पुलिस वाले पिछले साल के, एमपी जेल प्रहरी वाले, वही क्वेश्चंस डायरेक्टली सीधे सीधे कॉपी हो रहा है और कुछ भी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। तो हमने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर देखें तो देख सकते हैं, वहाँ से आपके सीधे कवर हो जाएंगे। बाकी हमने काफ़ी डिटेल के साथ में आपको पढ़ाया था, आपने अगर जिन लोगों ने पढ़ा होगा उनको वाकई में काफ़ी हेल्प उनसे मिल रही होंगी। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल है? तो मक्का आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ऑप्शन दे रखा था मक्का वाला, तो मक्का करेक्ट आंसर रहेगा। खरीफ की फसलें कौन कौन सी हैं? क्लियर है, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, रागी, बाजरा, अनाज, अरहर दाल, है ना, सोयाबीन, मूंगफली तिलहन में आती है, कपास, ये सभी खरीफ की फसलें हैं। क्लियर है, इन्हीं में से आपको कोई भी दिखे, किसी तरह का क्वेश्चन बने, आपसे पूछे जाए खरीफ की फसल कौन सी है, उस तरह से भी बता देना है। पूछे जाए निम्न में से खरीफ की फसल कौन सी नहीं है, उस तरह से भी आपको जवाब देना आना चाहिए। खरीफ की फसलें जिन्हें मानसून फसल के रूप में भी जाना जाता है, घरेलू पौधे हैं जो दक्षिण एशियाई में बरसात की ऋतु में उगाए और काटे जाते हैं। क्लियर है, जो अप्रैल से अक्टूबर तक कहीं भी चल सकते हैं। तो गाइस बरसात के मौसम में जैसे कि बोया जाता है और अक्टूबर में काटा जाता है, इस तरह की ये चीज़ें हैं, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। खरीफ की फसल होती है और रबी की फसल जो होती है ये आपको पता ही है, गर्मी के मौसम पर बोई जाती है, अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है, उधर मार्च अप्रैल में काटी जाती है। तो ये सभी आपको ऑलरेडी ये सारी चीज़ें आपको आई थिंक क्लियर हो गई। अगला क्वेश्चन है हमारा, बुरहानपुर का गवर्नर रहते हुए कौन सा मुगल बादशाह शाही किले में रह, रहता था? तो इसका नाम शाहजहाँ है। शाही किला बुरहानपुर में एक राजसी महल था जो ताप्ती नदी के पूर्व में स्थित था। शाही किला का इतिहास बताता है कि यह मूल रूप से फारूकी शासकों द्वारा बनवाया गया था और शाहजहाँ द्वारा बसाया गया था इसको। उस समय जब वहाँ बुरहानपुर के गवर्नर थे, यानी कि शाहजहाँ, शाहजहाँ जब बुरहानपुर के गवर्नर थे तब इसको बसाया गया था इन्होंने। शाहजहाँ किले का इतना शौकीन था कि हो गया था कि वहाँ शाही किले में था और उसने अपने सिंहासन पर चढ़ने के पहले तीन वर्षों के लिए अपना दरबार स्थापित इसमें किया था, है ना। तो यही क्वेश्चन बना है कि बुरहानपुर का गवर्नर रहते हुए कौन सा मुगल बादशाह शाही किले में रहता था, तो इसका नाम शाहजहाँ ही है।
अगला क्वेश्चन है 1720 से 1760 तक मध्य प्रदेश में किसका शासन रहा है? गाइस देखिए, हम एनालिसिस कराते हैं आपको हर एग्जाम का, है ना। हर एग्जाम में जो जो क्वेश्चन आते हैं उनका हमें एक एक चीज़ें बता रही थी कि कौन सा एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन आया था। ये सारे क्वेश्चन हम आपको जेल प्रहरी पटवारी में कवर करवा चुके हैं, तीन तीन बार एनालिसिस इनका हम करवा चुके हैं आपको, है ना। क्वेश्चंस रटे रटाए हैं और कुछ भी नहीं है इनमें सारे। अगर आपने एनालिसिस नहीं देखा है तो एनालिसिस वाली पुरानी पीडीएफ उठा के देख लीजिएगा, आपको उनमें क्वेश्चंस भर भर के मिल जाएंगे। पटवारी में भी बनने लगे थे क्वेश्चंस, पहले मध्य प्रदेश के नहीं पूछे जा रहे थे, फिर बाद में पूछे जाने लगे, तो यही क्वेश्चंस पूछे गए जो कांस्टेबल में पूछे गए थे 2022 में, वही क्वेश्चंस रिपीट हुए थे, वही इसमें पूछे गए जेल प्रहरी में, और वही अब वापस से इसमें रिपीट हो रहे हैं। तो कुछ नया यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। जिन लोगों ने पढ़ा होगा उनको तो काफ़ी मज़ा इन क्वेश्चंस में आ रहा होगा। देखिए 1720 से 1760 तक मध्य प्रदेश में किसका शासन था? मराठों का। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल नियंत्रण टूट गया था और जिसके परिणाम स्वरूप मराठों का विस्तार शुरू हुआ था और मराठों ने 1720 से 1760 के बीच मध्य प्रदेश में सबसे अधिक हिस्से पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, जर्मन दार्शनिक कार्ल मार्क्स द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है? तो इनके द्वारा जो रचनाएं हैं, Das Kapital, the German ideology, economic of economic and philosophic manuscript of 1844, ये जो पुस्तक है ये इनकी है। इन्हीं में से आपको एक मिली होगी, आपने I think answer click कर दिया होगा। कार्ल मार्क्स एक जर्मन दार्शनिक थे, है ना, अर्थशास्त्री, इतिहासकार, समाजशास्त्री, राजनीतिक सिद्धांतकार, पत्रकार, समाजवादी क्रांतिकारी ये थे। क्लियर है? तो इनकी ये ये पुस्तकें हैं, ये आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है स्टॉक फार्मिंग, है ना, स्टॉक फार्मिंग का संबंध किससे है? मवेशियों और भेड़ों के पालन पर ध्यान केंद्रित करके खेती करना स्टॉक फार्मिंग है। स्टॉक फार्मिंग पशुधन फार्म रखने की प्रथा है। स्टॉक फार्मिंग का एक उदाहरण बकरी भेड़ फार्म का होना है। मवेशियों और भेड़ों के पालन पर ध्यान केंद्रित करके खेती इसमें की जाती है। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय की प्रधान पीठ को छोड़कर कितनी अन्य पीठें हैं? ये क्वेश्चन इतना ही हमें मिला है और मुझे जहां तक लग रहा है ये मध्य प्रदेश के फेवर में क्वेश्चन होगा, है ना, क्योंकि मध्य प्रदेश से ही क्वेश्चन सब बनने लगे हैं तो मध्य प्रदेश के ही फेवर में हो सकता है, अदर स्टेट के फेवर में तो पॉसिबल नहीं हो पाता है। खैर बन सकता है, व्यापम को कोई भरोसा नहीं, कहीं का भी क्वेश्चन कहीं भी पूछ लेता है, पर जहां तक लग रहा है ये मध्य प्रदेश का है, क्योंकि इससे पहले जो एग्जाम हुई है उनमें भी इस तरह का क्वेश्चन बना है। तो उच्च न्यायालय की प्रधान पीठ को छोड़कर कितनी अन्य पीठें हैं? तो दो अन्य पीठ हैं, खंड पीठ बेसिकली जिनको बोलते हैं हम। 2 जनवरी 1936 को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय को नागपुर उच्च न्यायालय के रूप में स्थापित किया गया था और इंदौर और ग्वालियर मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मंडल शाखा स्थित थी।
स्थित है। तो बेसिकली इनको ही खंडपीठ बोला जाता है और यही अन्य पीठ हैं जो कि दो है, एक इंदौर में, दूसरी ग्वालियर में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की कुल शक्ति तिरपन पर निर्धारित है। फरवरी 2022 में रवि मलिमथ मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। फरवरी 2022 से तो रवि मलिमथ जो है, ये रवि विजय मलिमथ इनका पूरा नाम है, मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस है अभी वर्तमान में, तो याद रखिएगा। एम हिदायतुल्लाह मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। अगला क्वेश्चन है, एस एल आर को 40% तक बढ़ाने का अधिकार किसके पास में होता है? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के पास में होता है। आरबीआई वाले जो क्वेश्चन हम कवर करते हैं उसमें इस फैक्ट को हम हर बार कवर आपको करवाते हैं। क्लियर है? ये पॉइंट है, एस एल आर एक इन तरल प्रतिभूतियों का अनुपात है जिसमें बैंक को बनाए रखना चाहिए। भारतीय रिजर्व बैंक इस प्रतिशत को 40% तक बढ़ा सकता है, तो भारतीय रिजर्व बैंक के पास में अधिकार है। एस एल आर का पूर्ण रूप वैधानिक तरलता अनुपात है और प्रत्येक बैंक के पास अपनी शुद्ध मांग और समय देयता यानी एन डी टी एल का एक हिस्सा नगद, सोना या अन्य तरल प्रतिभूतियों में होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, थोक नौभार जैसे अनाज, चीनी, अयस्क, तेल, रसायन और इसी प्रकार के पदार्थ के लिए विशेषकृत विशेषीकृत बंदरगाह होते हैं। तो ये होते हैं थोक कार्गो इनको बोला जाता है, या फिर आपको ऑप्शन में मार्ग बंदरगाह दे रखा होगा या पोर्ट ऑफ कॉल दे रखा होगा, इन तीनों में से एक ऑप्शन आपको मिला होगा, है ना। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको मिला था। मार्ग बंदरगाह, पोर्ट ऑफ कॉल या बंदरगाह थोक नौबार जैसे अनाज, चीनी, अयस्क, तेल, रसायन और इसी प्रकार के पदार्थ के लिए विशेषीकृत होते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म किस शहर में हुआ था? भूमध्य सागरीय द्वीप कोर्सिका में इसका जन्म हुआ था नेपोलियन बोनापार्ट का। नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म 1770 में भूमध्य सागरीय द्वीप कोर्सिका में हुआ था और 1804 में उन्होंने एक भव्य समारोह में खुद को फ्रांस के सम्राट का ताज पहनाया था। वाटरलू की जो लड़ाई है, ये इसको वाटरलू की लड़ाई जो 18 जून 1815 को बेल्जियम में हुई थी, नेपोलियन बोनापार्ट की अंतिम हार के रूप में इसको चिन्हित की गई थी। क्लियर है? ये पॉइंट यहीं से सीधे सीधे क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के रूप में किसे चुना गया है? झारखंड की ग्राम पंचायत कपिलो को चुना गया है सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत जिला पंचायत के रूप में। क्लियर है? तो याद रखिएगा 17 अप्रैल 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में पंचायतों को प्रोत्साहन पर राष्ट्रीय सम्मेलन में झारखंड की ग्राम पंचायत कपिलो को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 प्रदान किया है, है ना। तो ये याद रखिएगा। और देखिए ये जो क्वेश्चन है नेशनल के, हम आपको एग्जाम टाउन पर कवर करवा चुके हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक के विजिट कर सकते हैं। पिछले 12 महीनों का हमने वीडियो दे दिया है आपको, जिसमें टॉप 100 क्वेश्चंस कवर करवाए, लास्ट 7 मंथ का भी है, उसमें भी आपके 2023 के कवर हो जाएंगे सारे क्वेश्चंस। इसके अलावा टॉपिक वाइज दे रखी है, जिन टॉपिक से बन रहे हैं उन टॉपिक को भी आप अच्छे से पढ़िएगा। अगला क्वेश्चन है, रिंग ऑफ फायर पर कौन सा देश स्थित नहीं है और ये किस महासागर में स्थित है? क्लियर है? तो रिंग ऑफ फायर पर ऑस्ट्रेलिया स्थित नहीं है और ये प्रशांत महासागर में स्थित है।
इसे सरकम पैसिफिक बेल्ट के रूप में भी जाना जाता है, जो सक्रिय ज्वालामुखियों और लगातार भूकंपों की विशेषता प्रशांत महासागर के साथ एक पथ है। यह काफी हद तक एक प्लेट टेक्सोनिक्स है ना, टेक्टोनिक्स का परिणाम है, जहां विशाल प्रशांत प्लेट इसके चारों ओर कम घने प्लेटों के साथ संपर्क करती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्व उपनिरीक्षक कौन होता है? लेखपाल होता है। लेखपाल का नया पदनाम राजस्व उपनिरीक्षक किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे 2022 में अग्रणी भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर मिला था? तो विल स्मिथ को मिला था। विल स्मिथ चौरानवे अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर पुरस्कार के विजेताओं की घोषणा 28 मार्च 2022 को की गई थी। विल स्मिथ को किंग रिचर्ड के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता घोषित किया गया था, है ना। एग्जाम टाउन से सारे इस टाइप के क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। जबकि जेसिका चेस्टेन ने the eyes of Tammy Faye के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर जीता है। तो इनका भी नाम आप याद रखिएगा, अभिनेत्री का, अभिनेता का पूछे जा चुका है, कोई बड़ी बात नहीं, अभिनेत्री का भी बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौरासी में किस भारतीय व्यक्ति को या व्यक्तित्व को लाइवलीहुड अवार्ड मिला? तो ये ईला भट्ट को मिला था। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीतल सूतन रिक्त स्थान हाल है, इस तरह से था ये चीज़ें, एग्जैक्ट हमें नहीं मिल पाया कि क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछना चाह रहा है, है ना। इस तरह से ये कोई आपको क्वेश्चन मिला होगा। चालीस स्तंभ, बीस स्तंभ, पचास, तीस स्तंभ, इस तरह से दिए रखे होंगे, कोई सा हॉल होगा या महल होगा, है ना। मुगल काल के दौरान बना था ये, इस तरह से हमें बताया है, बट एग्जैक्ट हमें नहीं मिल पाया है कि क्या ये चीज़ें थी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मुगल के अधीन होने पर महाकौशल किसके नियंत्रण में था? इस तरह से क्वेश्चन ये पूछा गया था कि मध्य प्रदेश मुगल के जब अधीन हुआ था तब महाकौशल में किसका नियंत्रण था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, काबुल और ढाका किन देशों की राजधानियां हैं? इस तरह से क्वेश्चन आपको दे रखा था। काबुल अफगानिस्तान की है और बांग्लादेश की जो है ये ढाका है, तो इस तरह से आपका सही जवाब रहेगा, क्रमशः आपको दे रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव निर्मित आपदा कौन सी है? नहीं है। सूखा जो है मानव निर्मित आपदा, देखिए मानव निर्मित आपदा नहीं है सूखा। सूखा कौन सी है? सूखा प्राकृतिक आपदा है। मानव निर्मित आपदा कौन कौन सी है? तो मानव निर्मित आपदा है जैसे कि औद्योगिक दुर्घटनाएं, भवन दहने की आपदाएं, आग विस्फोट, वायु, रेल, समुद्री घटनाएं, ये घटनाएं मानव निर्मित आपदाएं हैं या मानव निर्मित घटनाएं हैं। प्राकृतिक घटना या प्राकृतिक आपदाओं की बात करें, उनमें सुनामी, बाढ़, चक्रवात, सूखा, ज्वालामुखी विस्फोट, जो कि एक सिस्टम के तहत होती है, है ना। नेचुरल जो चीज़ें होती है प्राकृतिक, उस तरह से जो चीज़ें होती है, जो घटनाएं होती है, उनको हम प्राकृतिक घटनाएं बोलते हैं। और जो घटनाएं मानव के द्वारा होती है, है ना, उनको हम बोलते हैं मानव निर्मित आपदाएं। जैसे कि औद्योगिक दुर्घटना मानव के द्वारा ही हो सकती है, भवन ढहने की आपदाएं, ये सारी जो रेल दुर्घटना, समुद्री, वायु, ये सारी है। और प्राकृतिक में प्राकृतिक चीज़ें आती हैं। तो आपको इस तरह से थोड़ा सा मेंटली देखना है तो आसानी से क्लियर हो जाएंगे, कंसेप्ट क्लियर आपको हो जाएगा, तो आप आसानी से क्लिक कर लेंगे। याद होना नहीं होना कोई मैटर नहीं करता है, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर बीस क्वेश्चंस हमारे पूरे हो चुके हैं जो क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे गए हैं। बाकी इसके अलावा भी और क्वेश्चंस मिले हैं। इसका सीधा सा मतलब ये है गाइस कि आपके एग्जाम में 20 क्वेश्चंस जीके के पूछे जा रहे थे, अब इनकी संख्या बढ़ चुकी है। सुबह भी करीबन 22-23 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे, बट हमने बीस भी आपको बताए। क्यों बताए? क्योंकि हम कंफर्म नहीं थे इस बात को लेकर कि हो सकता है जो है ज़्यादा क्वेश्चंस मिल गए, किसी ने गलत सलत बता दिया होगा एक आध क्वेश्चन, उसकी वजह से क्वेश्चंस बढ़ गए होंगे, है ना। तो इस वजह से हमने बीस ही बताए थे, बट अब हमें एग्जैक्ट चीज़ें पता चल चुकी है कि क्वेश्चंस आपके कहीं ना कहीं बीस से ज़्यादा बन रहे हैं। क्लियर है? और ये क्वेश्चन भी पूछे गए दो हज़ार बाईस यानी कि दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए कितना बजट आवंटित किया गया, तो ये है उनासी करोड़ रुपए, उनासी हज़ार करोड़ रुपए। और ग्रीन ऑस्कर किस पुरस्कार को कहा जाता है? तो द विटली अवार्ड को ग्रीन अवार्ड के नाम से जाना जाता है या ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी आपके पूछे गए, करीबन बारह क्वेश्चन हमें मिले हैं, यानी कि बाईस क्वेश्चन, बीस यहाँ पर हो गए, दो ये बाईस क्वेश्चन, हो सकता है बाईस तेईस क्वेश्चन आज भी इसी शिफ्ट में भी पूछे गए होंगे। बाकी ये इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं आपके नेशनल करंट अफेयर के एग्जाम टाउन को विजिट कर लीजिएगा, यहाँ से आपके सभी टाइप के क्वेश्चन नेशनल करंट अफेयर के कवर हो जाएंगे, क्योंकि हम आपको लगातार वीडियोस दे रहे हैं स्पेशल टॉपिक पर, कई सारे वीडियोस ऑलरेडी दे चुके हैं, तो उनकी मदद से आप काफ़ी हद तक इंप्रूव अपना स्कोर कर सकते हैं। ये कुछ online courses, e books, test series है हमारी, जिन पर काफ़ी ज़्यादा छूट आपको दी जा रही है। लिमिटेड टाइम अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर सकते हैं। बात करें साइंस की, साइंस का पहला क्वेश्चन है पपीता का रंग पीला क्यों होता है? तो फलों के गूदे के क्लोरोप्लास्ट में उपस्थित केरोटीन और जेंथोफिल पिगमेंट अर्थात केरे केरिकॉन्सिन की उपस्थिति के कारण पपीता का जो होता है पीले होते हैं। इसके अलावा मधुमक्खी का जहर रिक्तिस्थान है तो अम्लीय है। अमरबेल किसका उदाहरण है? तो ये परजीवी का है। और निम्नलिखित में से किस उर्वरक में नाइट्रोजन की मात्रा अधिक होती है? तो यूरिया में होती है। ये क्वेश्चन हमें मिले हैं गाइस, ये इजी इजी क्वेश्चंस जो थे वो हमें मिल चुके हैं, बाकी जो कठिन क्वेश्चन थे वो याद एग्जैक्ट नहीं रह पाए हैं, तो उसकी वजह से वो कम याद रह पाते तो वो मिल भी नहीं पाते हैं। क्लियर है? अब अपन बात करते हैं मैथ्स की। मैथ्स में एस आई सी आई से तीन क्वेश्चन बने, कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन बने, परसेंटेज से बने, लाभ हानि से दो क्वेश्चन बने, सरलीकरण से तीन से चार क्वेश्चन बने, बोडमास से क्वेश्चन बने, औसत से क्वेश्चन बने, संख्या पद्धति से क्वेश्चन बने, अनुपात से क्वेश्चन बने, क्षेत्रमिति से एक क्वेश्चन पूछा गया, एलसीएम एचसीएफ से चार क्वेश्चन बने, समय कार्य से एक क्वेश्चन है, आयु से क्वेश्चन है, प्रतिशत से एक क्वेश्चन है, अलजेब्रा से क्वेश्चन है, रेलगाड़ी से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये टॉपिक हमें मिले हैं, जो जो टॉपिक हमें मिले सारे आपको बता दिए। हो सकता है इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें पूछी गई हो बट हमें नहीं मिल पाई है, हमें जितना मिला है उतना हमने आपको बता दिया है। रीजनिंग में कथन निष्कर्ष क्वेश्चन बनाए, दर्पण प्रतिबिंब से दो क्वेश्चन पूछे गए, कैलेंडर से भी दो क्वेश्चन आए, तो कैलेंडर घड़ी अब आने लगा है आपका।
अल्फ़ाबेट सीरीज से क्वेश्चन बने, कोडिंग डिकोडिंग से दो क्वेश्चन बने हैं, नंबर सीरीज से क्वेश्चन बने, मैचिंग नंबर से, सिलोजिज्म में से क्वेश्चन बने, दिशा दूरी वाले एक क्वेश्चन पूछा गया, बैठक व्यवस्था से क्वेश्चन बने, अगली आकृति कौन सी होगी, और घड़ी से एक क्वेश्चन पूछा गया, काउंटिंग फिगर से त्रिभुज वाले तीन से चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस तरह से आपकी आज चीज़ें पूछी गई। आप देख सकते हैं पूरी डिटेल के साथ में हमने एक एक चीज़ें आपको क्लियर करवा दी है कि कहाँ कहाँ से किस तरह की चीज़ें आपकी पूछी जा रही हैं। एग्जाम टाउन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि नेशनल का पूरा करंट अफेयर आपका इसी चैनल से कवर हो जाएगा। क्लियर है गाइस? ये कुछ ऑनलाइन कोर्स है, ई बुक्स, टेस्ट सीरीज है, इनकी मदद से काफ़ी हद तक अपना स्कोर आप इंप्रूव कर सकते हैं। और गाइस इस वीडियो के पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर हमने जितनी भी पीडीएफ थी सारी अब तक की पीडीएफ डाल दी है, तो आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास पहुंच पाए। क्लियर है गाइस? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।